Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 EVS Arihant workbook का chapter 18 a house like this. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास workbook नहीं है तो मैंने workbook का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आपको वहाँ 1 से लेके 5 तक सारे workbook मिल जाएंगे। आप अमेज़ोन से जाके ईजीली ख़रीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। A house like this, select the best option. Best option select करना है। Houses in hilly areas are made of. Hilly area में जो हाउसेस होते हैं वो बना होता है, किस चीज़ का बना होता है? स्टोन और वुड, बैम्बो, आइस या नन ऑफ दीज। किस चीज़ का? तो स्टोन और वुड। इसमें टिक लगाएंगे। Caravans are multi storey houses, permanent houses, movable houses या बंगलो। क्या होते हैं जो कैरावन्स होते हैं वो क्या होते हैं? तो वो होता है मूवेबल हाउसेस। टिक लगाएंगे। It rains heavily all over this state. इस स्टेट में, अम, बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो देखिए झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या असम। तो असम में, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है the villagers of Rajasthan lived in dash in earlier days. जो राजस्थान के जो लोग होते थे, गांव वाले होते थे, वो बहुत पहले रहते थे। तो किस चीज़ में रहते थे? मल्टी स्टोरी हाउसेस या फिर टेंट्स, कैरावन्स या हाउसेस मेड ऑफ मड। किस चीज़ में रहते थे? Houses made of mud, mud से बने हुए हाउसेस में रहते थे। टिक लगा देंगे। Igloos are made of. Igloos जो होते हैं वो बना होता है ब्रिक्स का, स्नो का, मड एंड स्ट्रॉ का या वुड। किस चीज़ का बना होता है? तो स्नो का। इसमें टिक लगाएंगे, ठीक है। Write T for true and F for false statements. True के लिए टी का यूज़ करना है, फॉल्स के लिए एफ का यूज़ करना है। कच्चा हाउसेस आर वेरी स्ट्रॉन्ग. कच्चा हाउसेस जो होता है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, तो फॉल्स, एफ लिखेंगे। Early man lived in caves, true, T लिखेंगे। Assam is a state with scarcity of rains, false, F लिखेंगे। A house protects us from rain and wind, T. Birds live in houses made by humans, F. ठीक है। Fill in the blanks by selecting the correct words from the box given below. अब देखिए बॉक्स में वर्ड्स सब दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें से आपको सेलेक्ट करके नीचे लिखना है। We can see many house boats on the Dal Lake in Kashmir. A caravan is a house on wheels. A house made from bricks, stones and cement is called a permanent house.
The roof of a house depends upon the weather conditions of that area. Stilt houses are found in Assam. ठीक है, इसके बाद है each group of words contains one word that doesn't belong to the group. अब देखिए इसमें जो ना हर एक जो ग्रुप है ना, इसमें से एक ऐसा वर्ड है जो कि इस ग्रुप से बिलोंग नहीं करता है। Write the odd one out in the space given at the end of each line. अब देखिए हर लाइन के एंड में जो स्पेस दिया गया है उसमें आपको उसे लिखना है जो कि ओड है। ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हैं आप cement, plumb line, trowel, dustbin, clay, तो ये सारा है। इसमें से ओड कौन सा है? तो डस्टबिन है। ठीक है, ये सारा जो है एक ही चीज़ से रिलेटेड है। ठीक है, लेकिन ये जो है ना कुछ अलग है। डस्टबिन इसे हम इधर लिखेंगे। Rain, river, water, air, snow. अब इन सारे में से सबसे अलग क्या है? Air. Electrician, painter, doctor, carpenter या मैसन, तो क्या है इसमें से सारे से अलग क्या है? तो डॉक्टर है। उसके बाद है igloo, caravan, flat, car, hut, तो क्या है अलग? कार। कार लिखेंगे। ट्रीज, सेड्स, फ्लैट्स, उसके बाद है आइस और ब्यूरोज, तो क्या है इसमें अलग? आइस। आइस लिख देंगे। ठीक है, इसके बाद है आंसर इन वन वर्ड और वन सेंटेंस। वन वर्ड या वन सेंटेंस में आंसर देना है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि where can multi storey buildings be found. जो मल्टी स्टोरे बिल्डिंग होते हैं वो पाए जाते हैं कहाँ पे? इन सिटीज़, सिटीज़ में। ठीक है, Shikaras can be found in which state of India. Shikaras जो होते हैं वो किस स्टेट में पाए जाते हैं? इंडिया के किस स्टेट में पाए जाते हैं? तो कश्मीर में। ठीक है, what is a house standing on wooden planks called. क्या कहलाता है जो वुडन प्लैंक्स यानी कि जो खड़ा होता है, ठीक है, वुडन पे, तो उसे क्या कहते हैं? Stilt house. Why do many people in Delhi live in slums. जो दिल्ली में जो रहते हैं बहुत सारे लोग, वो स्लम्स में क्यों रहते हैं? Because many people do not have house to live, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास रहने के लिए घर नहीं होते। Why are houses in hills built with sloping roofs. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है जो हिल्स होते हैं वहाँ पर जो घर बने होते हैं, हाउसेस जो होते हैं, वहाँ पे स्लोपिंग रूफ क्यों होता है? ठीक है, तो क्या लिखेंगे?
Because when snow और rain fall on roof it can slip down easily from roof. क्योंकि अगर वहाँ पे स्नो होता है, स्नोफॉल होता है या रेनफॉल होता है तो रूफ से क्या होता है कि स्लिप हो जाता है, इजीली स्लिप हो जाता है, इसीलिए उस तरह का बनाया जाता है वहाँ पे, ठीक है। इसके बाद है match the pictures of houses in column one with their names in column two by drawing lines. अब यहाँ पे कॉलम वन और कॉलम टू को मैच करना है, ठीक है, ड्राइंग लाइन के द्वारा। तो देखिए पिक्चर वन में आप देख सकते हैं ये वाला जो हाउस है ये क्या है, इसे हम क्या कहेंगे, तो इसे मैचिंग करेंगे हम इसके साथ, हट, इसे हम कहेंगे हट, ठीक है। पिक्चर टू में जो है इसे क्या कहेंगे, मल्टी स्टोरे बिल्डिंग, ठीक है। थर्ड नंबर में तो इसे हम कहेंगे house in the hills, hills में जो हाउस होते हैं इस तरह के ही होते हैं। और पिक्चर फोर में तो कैरवन, ठीक है। देखिए व्हील के ऊपर ये किस तरह से बना हुआ है, इसे हम लोग कैरवन कहते हैं। और ये पिक्चर फाइव में ये है इग्लो, ठीक है। इस तरह से आपको मैचिंग कर लेना है। थिंक फाइंड एंड राइट, सोचना है, पता करना है और लिखना है। एक clean and well decorated house is liked by all. देखिए एक जो अच्छा घर होता है, डेकोरेटेड घर होता है, वो सभी को पसंद आता है। Which kind of house would you like to live in, तो आप किस तरह के घर में रहना पसंद करेंगे। Fill in the details in the following, तो यहाँ पे आपको ये सारा डिटेल भरना है, ठीक है। Name four things which will be use to keep the house clean. अब आपको चार चीज़ों के बारे में ऐसा बताना है जिसे कि आप हाउस को क्लीन करने में यूज़ करते हैं। तो क्या-क्या चीज़ का यूज़ करते हैं? Broom, mop, vacuum, vacuum cleaner and brush. Who all will help to keep your house clean. तो आपके घर कौन-कौन आपका हेल्प करता है घर को क्लीन रखने में, ठीक है। हाउस क्लीन में कौन-कौन हेल्प करता है? ऑल द फैमिली मेम्बर, ठीक है, सभी हेल्प करते हैं। Give three reasons why you want the house to be clean and well decorated, because it looks nice. हम लोग घर को अच्छे से क्यों रखते हैं, हम लोग डेकोरेट करके क्यों रखते हैं, साफ़ सुथरा क्यों रखते हैं? क्योंकि हमारा घर बहुत ही सुंदर दिखे, बिकॉज इट लुक्स नाइस, ठीक है। इसीलिए घर में हमेशा बच्चों को थोड़ा-थोड़ा अपनी मम्मी का हेल्प करना चाहिए और घर को थोड़ा सा डेकोरेटेड रखना चाहिए, ठीक है। इसके बाद है कि imagine you are getting your own house constructed, what will be the.
तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि मान लीजिए कि आपका घर का जो है ना कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, ठीक है, आप घर बनवा रहे हैं, तो व्हाट विल बी द, अब देखिए materials, materials used for construction of your house. अब आपके हाउस के कंस्ट्रक्शन में कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ हो रहा है, क्या यूज़ कर रहे हैं, तो bricks, cement, sand, iron, iron rod, glass etcetera. तो ये सारी चीज़ों का यूज़ हो रहा है। Materials used in decoration of your house. अब देखिए घर के डेकोरेशन में कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, flower pots, beautiful furniture etcetera. तो ये सारे बहुत सारे चीज़ हैं, ठीक है। Wood will be used in my house for making the furniture, gate and window. हम लोग वुड का जो यूज़ करते हैं यानी लकड़ियों का जो यूज़ करते हैं, क्या करने में यूज़ करते हैं, क्या बनाने में, तो फर्नीचर, गेट और विंडो बनाने में, ठीक है। इसके बाद है find out and write why we see multi storey buildings and flats in cities and town but not in villages. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि हम लोग जो ये मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होता है या फ्लैट होता है उसे हम लोग सिटीज़ में या टाउन्स में ही देखते हैं, लेकिन हम इसे विलेज में नहीं देखते। ऐसा क्यों होता है? तो क्या लिखेंगे, because in multi storey buildings many people can live in a small area. क्योंकि जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होता है उसमें बहुत सारे लोग एक स्मॉल एरिया में एक साथ रह सकते हैं, ठीक है। बहुत ही छोटा सा एरिया होता है जिसमें कि बहुत सारे लोग एक साथ रहते हैं, ठीक है, बिल्डिंग में, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में। Find out and write how people go up to the higher floors in multi storey building. Is there more than one method? If so describe both the methods. तो यस, स्टेयर्स एंड लिफ्ट, ठीक है। तो देखिए वहाँ पर जो होता है ना, जो हायर फ्लोर पे जो रहते हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में, तो वो लोग वहाँ पे कैसे जाते हैं, ठीक है, क्या मेथड होता है वहाँ जाने का, तो ये आपको बताना है। तो वहाँ क्या होता है, स्टेयर्स से जाते हैं या फिर लिफ्ट से जाते हैं, ठीक है। Find out and write how a house boat and a caravan are different from normal houses in cities. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि जो हाउस बोट्स होते हैं एंड कैरवन्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। किस तरह से डिफरेंट होते हैं, जैसे सिटीज़ में जो हाउसेस होते हैं उस नॉर्मल हाउसेस से किस तरह से डिफरेंट होते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो जैसे कि house boats moves in water without any other uses and caravans moves on road with fuel also. ठीक है, हाउस बोट जो होते हैं वो मूव करते हैं कहाँ, वाटर में। ठीक है, और जो कैरवेंस होते हैं वो मूव करते हैं कहाँ, रोड पर। ठीक है, जिसमें कि फ्यूल का यूज़ होता है। ठीक है, लेकिन जो हाउसेस होते हैं, जो सिटीज़ में हाउसेस होते हैं, वो कहीं भी मूव नहीं करते, वो एक ही जगह पे जो होता है स्थिर होता है। ठीक है, उसके बाद है आपका write the work of the people mentioned in the picture given below who help us in the construction of our house. तो देखिए नीचे जो है ना कुछ लोगों का नाम मेंशन किया गया है जो कि हमारे हाउस का जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है उसमें हेल्प करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि वो सारे जो लोग हैं वो क्या काम करते हैं। ठीक है, उनका काम क्या है, तो ये आपको लिखना है। जैसे यहाँ पर पहले है पेंटर। ठीक है, पेंटर का क्या काम है, तो painter apply colour on walls and other objects. तो पेंटर क्या करते हैं, वो वॉल कलर करते हैं या बहुत सारे जो ऑब्जेक्ट होते हैं तो उसे पेंट करते हैं, जैसे गेट हो गया, विंडो हो गया, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों में वो पेंट करते हैं। उसके बाद है प्लम्बर। तो प्लम्बर क्या करते हैं, तो plumber install and repair pipes, वो पाइप का काम करते हैं, वाटर वाला जो होता है सारा काम वो प्लम्बर करते हैं, plumber install and repair pipes. Carpenter, carpenter क्या करते हैं, तो carpenter builds and repairs things made from wood. जो कारपेंटर होते हैं, जो वो लकड़ियों का जो काम होता है उसे वो ठीक करते हैं, फिर जो है न्यू बनाते हैं चीज़ों को। ठीक है, जो कारपेंटर तो वो जो है ना लकड़ियों का काम करते हैं, रिपेयर करते हैं। गार्डनर, गार्डनर क्या करते हैं, तो maintains the garden design and watering plant. जो गार्डनर होते हैं वो मेंटेन क्या करते हैं, वो जो है ना गार्डन के डिज़ाइन को मेंटेन करते हैं। ठीक है, जो भी गार्डन में होता है काम वो गार्डनर ही करते हैं और वो जो होता है पौधों में पानी भी डालते हैं। इसके बाद है मैसन। तो मैसन मेकिंग थिंग्स और बिल्डिंग थिंग्स विथ स्टोन और ब्रिक्स। तो ये जो है वो घर बनाते हैं, वो स्टोन एंड ब्रिक्स का भी काम करते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ को भी वो बनाते हैं और बिल्डिंग बनाते हैं। Electrician install, repair, maintain power, ठीक है, maintain power, lighting, communications and control systems. तो ये सारे काम जो है इलेक्ट्रिशियन करते हैं। आर्किटेक्ट, तो architect create designs for new construction project. Architect क्या करते हैं, वो जो है ना न्यू कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट यानी कि डिज़ाइन तैयार करते हैं। कोई भी घर बनाना होता है तो उसका वो डिज़ाइन तैयार करते हैं।
ठीक है, तो आपका workbook कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहाँ कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.